नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आप सभी लोग का यहाँ पे Vidhasagar का भी सेट कराया जा रहा है और एडिटोरिया का भी कराया जा रहा है और साथ में आप सभी लोग का खान सर का भी जो टेस्ट निकाला गया है वो भी आपका कराया जा रहा है। तो आपका दिन भर में तीन सेट आपका कराया जा रहा है, तो आप सभी लोग रिवीजन अच्छे से अच्छे करते रहिएगा और अपना स्कोर बढ़ाते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो जो है हम शुरू कर लेते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है, गोखले गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक किसने लिखा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, एम के गांधी हो जाएगा। सी करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत स्त्री मंडल नामक सुधारवादी संगठन स्थापित किया गया था। तो इसको आप शुरू से आंसर देखिएगा, क्योंकि आ, क्या बोलते हैं कि Vidhasagar की तरफ से बोला गया कि अगर आप ये पंद्रह सेट लगा लेते हैं और यहाँ पे पंद्रह सौ क्वेश्चन याद कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे तीस से चालीस question same to same exam में देखने को मिलेगा। तो उनका ये दावा है, तो कहीं ना कहीं अच्छा दावा भी हो सकता है क्योंकि क्वेश्चन का लेवल ठीक ठाक है, ठीक है। तो इसका आंसर याद रखिएगा आपका सरलाबाई देवी चौधरी रानी हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। इसलिए बोलूँगा कि आप इसको अच्छे से देखिएगा, भले आपका क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो जाएगा लेकिन उसको आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। प्रताप नामक पत्रिका का संपादन किसने किया था? प्रताप नामक पत्रिका का संपादन जो है ये आपका गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा किया गया था। बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है नामक नारा जो है किसने दिया था? तो ये नारा सभी को पता है, ये राम प्रसाद राम प्रसाद बिस्मिल के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चलिए आगे देखते हैं। आंसर याद रखिएगा राम प्रसाद बिस्मिल। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण यानी शिपयार्ड है? प्रो पोत प्रांगण शिपयार्ड है, तो आंसर याद रखिएगा ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी कोचिन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है किससे? प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना जो है ये देखा जाए तो आप सभी लोग का हो जाएगा ऑप्शन ए राजमार्गों के विकास से संबंधित है, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मई सत्रह मई दो हज़ार सत्रह में उद्घाटन किए गए दोला सदिया दोला सदिया पुल की लंबाई लगभग कितना है? तो इसका हो जाएगा आपका 9.15 किलोमीटर हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है? कौन सा कथन है जो आ, कथन है जो आपका यहाँ पे सही है? तो देखा जाए तो आप याद रखिएगा भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदीन पीठासीन अधिकारी होता है, यह आपका ऑप्शन जो है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन बोला गया है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन से एक अनुच्छेद में विधानसभा परिषद के उत्सादन उत्सादन और सृजन के उपबंध अंतर्विष्ट हैं, बताइएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का देखा जाए तो आपका यहाँ पे हो जाएगा आर्टिकल वन सेवन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, यानी एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस निम्नलिखित में से किस स्तर पर होता है, कौन से स्तर पर, स्तर पर आपका होता है? तो ये देखा है तो आपका द्वितीय वाचन हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन का सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कंपनी का मुख्य सेनापति कौन था? कंपनी का मुख्य सेनापति आप सब लोग याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा जॉर्ज एनिसन हो जाएगा, ग्यारह का ए सही आंसर हो जाएगा। भारत में पर्वतों की स्थिति पर विचार करते हुए निम्नलिखित में से कौन सा एक दक्षिण से उत्तर की ओर सही अनुक्रम है? सही अनुक्रम है तो इसका आंसर याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा दोदा बेटा हो जाएगा, विंध्याचल हो जाएगा, धौलागिरी और कैलाश हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि महा महाविषाण सूत्र बौद्ध ग्रंथ की रचना किस बौद्ध परिषद की कृमि है, कृति है? तो ये आपका हो जाएगा चतुर्थ परिषद हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलकनंदा के साथ वही नदी कौन सी है जिसके संगम पर रुद्रप्रयाग स्थित है? जिसके संगम पर रुद्रप्रयाग जो है आपका स्थित आपका हो जाएगा ऑप्शन बी मंदाकिनी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस एक का श्रेय शाहजहां के राज्यकाल को नहीं राज्यकाल को नहीं दिया जाता है या फिर निया नहीं दिया जा सकता है? तो इस प्रकार से इसका आंसर याद रखिएगा, ये आपका किला एक कुहाना मस्जिद हो जाएगा, ये आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थल रुद्ध बंदरगाह है? तो स्थल रुद्ध बंदरगाह है तो ये आपका हो जाएगा विशाखापट्टनम, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर हम सत्रह देखेंगे। बोला गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताइएगा, किसानों से इतनी अधिक उगाई इतनी अधिक उगाई की जाती है कि उनके पास अपना पेट भरने के लिए भी मुश्किल से सूखी रोटी बचती है। मुगल सम्राट में किसानों की दशा के बारे में किसने कहा था? तो ये कहा गया था आपका फ्रांसिस्को पेलसट हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राज्यों की राजधानियों में कौन सबसे पूर्व में स्थित है? तो पूर्व में देखा है तो आपका ये कोहिमा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। मध्यकालीन भारत में गनीम, याद रखिएगा गनीम से आशय क्या है, गनीम से क्या आशय है? तो देखा जाए तो आपका इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। उन्नीस का ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद उन्नीस में दिए गए पहले तीन अधिकारों, आपका पहला दिखाया तो आपका भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, दूसरा आपका है शांतिपूर्ण सम्मेलन तथा तीसरा आपका है संघ बनाने के अधिकार संबंधित प्रावधान पर यु, युक्ति युक्त निर्बंधन लगाने की शक्ति राज्य को दी गई है। तो ये कब से और देखा जाए तो कौन सा संविधान संशोधन, तो इसका देखा जाए तो आपका सोलहवां और उन्नीस सौ तिरसठ हो जाएगा। तो इस प्रकार से ट्वेंटी का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में तेल शोधक कारखाना का निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम इनमें से स्थापना काल इनके स्थापना काल के संदर्भ में सही है, आरोही क्रम में बताना है। तो आरोही क्रम में देखा है तो आपका यहाँ पे गुवाहाटी हो जाएगा, बरौनी हो जाएगा, हल्दिया और मथुरा हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोहरा समिति किसके अध्ययन के लिए बनाई गई थी? तो बोहरा समिति याद रखिएगा, ये राजनेताओं तथा अपराधों की सांठगांठ देखने के लिए ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्मों पर कौन सा सुमेलित है? आपका क्षेत्र दिया गया है और आपका यहाँ पे खनिज दिया गया है। तो याद रखिएगा आपका फुटका पहाड़ जो है आपका बॉक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन आपका 23 का सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अनुसूचित जनजाति का दर्जा, अनुसूचित जनजाति का दर्जा याद रखिएगा धर्म निष्ठा से तटस्थ तटस्थ होता है, ऑप्शन आपका 24 का सी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 25 देख लेंगे। बोला गया है कि भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया है कैसा? तो आप सभी को पता ही होगा ये आपका एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है जो कि 25 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की उप प्रधानमंत्री पद का सृजन, उप प्रधानमंत्री पद का सृजन जो है संविधान के प्रावधानों से हटकर हुआ है, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में उठे संदेहों और विवादों के मामले में जांच और निर्णय निम्नलिखित में से किस संवैधानिक प्राधिकरण द्वारा किए जाते हैं? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका भारत का उच्चतम न्यायालय हो जाएगा, जो कि ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हम 28 देखेंगे। बोला गया है कि पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट को स्थानीय तौर पर अनेक नाम से अनेक नाम दिए गए हैं। पश्चिमी घाट के स्थानीय नाम के संदर्भ में कौन सा सुमेलित है? तो 28 का देखा जाए तो आपका यहाँ पे एक तीन चार हो जाएगा, यानी महाराष्ट्र सह्याद्री हो जाएगा, केरल आपका कार्डेमम इलायची और चौथा आपका है तमिलनाडु नीलगिरी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे, इसमें आपका मिलान करके बताना है 29 का। तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ये आपका चला जाएगा, याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा दोदा बेटा हो जाएगा। और सतपुड़ा की, एक सेकेंड, दोडा बोटा कहाँ से होगा, ये तो ऑप्शन दो में जाएगा ना। भारत की सबसे ऊंची चोटी आपका केटू गाडविन आस्टिन हो जाएगा। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी ये आपका धूपगढ़ हो जाएगा। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी आपका चला जाएगा डोडा बेटा। और अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी आपका हो जाएगा सैडल पीक हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। आगे देखेंगे, बोला गया है क्वेश्चन नंबर तीस, बोला गया निम्नलिखित युद्धों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे कूटों में से सही उत्तर चुन करके बताइए। तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका यहाँ पहले बिलग्राम का युद्ध, उसके बाद सरनाल का युद्ध, उसके बाद आपका धर्मट, उसके बाद आपका जजाऊ का युद्ध। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के नीचे दिए गए न्यायालयों में से किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? तो देखिए अभिलेख न्यायालय जो है यह आपका उच्च न्यायालयों और उच्चतम न्यायालयों को माना जाता है। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी 1960 की सिंधु जल संधि के अधीन नहीं आती है? तो ये देखा जाए तो 32 का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी तीस्ता, बाकी आपका रावी, चेनाब, व्यास ये सब आ जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, बोला गया है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म आपका सुमेलित है, आपका संगठन और आपका संस्थापक दिया गया है। तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से आपका कोई भी नहीं जो है मिलान होता है। तो आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, बोला गया है कि किस आयोग समिति ने धन के निर्गमन के मुद्दे पर दादा भाई नौरोजी से प्रश्न किया था? तो देखिए इसका सही आंसर याद रखिएगा आपका वेली समिति हो जाएगा, सॉरी वेलवी समिति हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सूपा विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुआ था? सूपा विद्रोह, तो ये जो विद्रोह हुआ था ये पूना से हुआ था, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण, याद रखिएगा उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम गलियारे निम्नलिखित में से किस शहरों या फिर किन शहरों को जोड़ते हैं? तो ये देखा जाए तो आपका श्रीनगर जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तमिलनाडु और पोरबंदर गुजरात से सिलचर आपका असम हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपका सूची वन और सूची टू को मिलान करके बताना है, तो देख लेते हैं हम इसको, इसको हम मिलाते हैं। देखा जाए तो आपका राष्ट्रीय जल अकादमी जो है आपका चला जाएगा पुणे में, केंद्रीय जल आयोग जो है नई दिल्ली में, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान आपका चला जाएगा रुड़की में, और केंद्रीय भू जल बोर्ड जो है ये आपका हो जाएगा फरीदाबाद में। तो इसका ऑप्शन जो है यहाँ पे डी दिया गया है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। आगे देखेंगे, बोला गया है कि मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं किसके द्वारा? तो देखिए मौलिक अधिकार जो है वैसे तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे 38 का आंसर आपने कर ही दिया होगा, ऑप्शन बी राष्ट्रपति हो जाएगा, बी आपका सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय एकता परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री ही होता है, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। श्वेत क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुआ था? देखिए जो श्वेत क्रांति का शुरुआत है यह आपका गुजरात के आनंद से हुआ था, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि आधुनिक भारत के मंदिर किसे कहा जाता है? आधुनिक भारत के मंदिर जो है याद रखिएगा यह आपका नदी घाटी परियोजना को कहा जाता है, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत छोड़ो आंदोलन किसके समग्र नेतृत्व में चलाया गया था? तो भारत छोड़ो संबंध आप सभी लोग याद रखिएगा, बहुत लोग को पता भी होगा। ये देखा जाए तो आपका यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से बोला गया है कि आंदोलन नेतृ नेतृत्व विहीन था, ऑप्शन आपका यहाँ पे बोला गया है आंदोलन नेतृत्व विहीन था। 42 का उत्तर आपका यहाँ पे डी सही आंसर दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। वैसे आपका भारत छोड़ो आंदोलन तो देखा जाए तो गांधी जी से संबंधित है। आगे देख लेते हैं अगला क्या है कि हार्डिंग, हार्डिंग बम कांड में मृत्यु दंड दिया गया था किसको? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका है, बाल मुकुंद हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी डी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का हीरा कहा जाता है किसको? भारत का हीरा जो है याद रखिएगा ये गोपाल कृष्ण गोखले को कहा जाता है। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। तो देखिए आपका एक से दो क्वेश्चन आपका आएगा एग्जाम में, जो आपका दिवस से है तो दिवस को भी आपको देख के चलना है। तो ये आपका 24 दिसंबर हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये जो मुख्यालय है याद रखिएगा जेनेवा हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? तो सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश जो है आंसर याद रखिएगा ये आपका फातिमा बीबी हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। जम्मू कश्मीर में इस जम्मू कश्मीर के स्थित निशांत बाग का निर्माण किसने किया था? तो निशांत बाग का जो निर्माण है ये आसफ खां के द्वारा किया गया था, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि त्वरित कार्य बल संगठन स्थापित हुआ है, तो ये जो स्थापित हुआ है उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। बोला गया है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? आपका व्यक्ति दिया गया है और समाधि स्थल दिया गया है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो आपका वीर भूमि जो है ये आपका इंदिरा गांधी नहीं होना चाहिए। जहाँ तक मुझे याद है वीर वीर भूमि जो है राजीव गांधी से I think संबंधित है, क्लियर नहीं है आप कमेंट करके बताइएगा। वीर भूमि राजीव गांधी से होना चाहिए या फिर क्या बोलते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री से होना चाहिए। आगे देखते हैं, इस पर बोला गया कि जवाहरलाल नेहरू शांति सही है, अभय घाट मोरारजी देसाई सही है और समता जो आपका स्थल है ये आपका हो जाएगा जगजीवन। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। बोला गया है कि निम्नांकित में से किस दिनांक को पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक समीप थी, बताइए। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए दो जनवरी 2021। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बावन। बोला गया निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन इसमें आपका सुमेलित नहीं है? तो आपका ऑप्शन ए जो है सुमेलित नहीं है, जो सही उसको हम देखेंगे। बोला गया कि शुष्क बर्फ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, कीरोटीन मानव त्वचा की बाहरी परत पर पाया जाने वाला प्रोटीन और मस्टर्ड गैस जो है रासायनिक युद्ध में प्रयुक्त होने वाला विषैला द्रव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी मछली है? तो यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन कंफ्यूज करने वाला आएगा, तो इस प्रकार से बताइएगा। ये आप देखा जाए तो आपका यहाँ बोला गया कौन सा इसमें एक मछली है, तो डॉगफिश जो है ये आपका एक मछली है, ठीक है। तो तिरपन का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ पर मिलता है? तो ये आपका जो मिलता है माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वृक्क में पथरी किसके कारण बनती है? वृक्क में जो पथरी है ये आपका हो जाएगा यूरिक अम्ल हो जाएगा, कैल्शियम फॉस्फेट हो जाएगा और कैल्शियम ऑक्जेलेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पुरुषों में महिलाओं जैसे लक्षण जैसे तीखी आवाज़ और दुग्ध ग्रंथियों का विकास आदि का प्रकट होना क्या कहलाता है? तो ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी गाइनोकोमोस्टिया हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ये देखा जाए तो आपका अग्नाशय हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मस्तिष्क में कम ऑक्सीजन की आपूर्ति के कारण क्या होता है? तो क्या होता है तो देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए मस्तिष्क हाइपोक्सिया हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि रिलैक्सिन हार्मोन का स्राव होता है। रिलैक्सिन हार्मोन का स्राव होता है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए कार्पस ल्यूटियस द्वारा हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर हम साठ देखेंगे। इसमें आपका बोला गया है कि एम द्रव्यमान के एक गोले का पलायन वेग पूछा गया है, तो साठ का देखा जाए तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। आगे देखेंगे, बोला गया कि गुरुत्वीय त्वरण जी का मान क्या है। गुरुत्वीय त्वरण जी का मान देखा जाए तो पृथ्वी के अक्षांश पर निर्भर करता है, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया कि निम्न में से किसके संवहन होता है, यानी किसमें संवहन होता है, तो केवल द्रव्यों और गैसों में, ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। जल उपचार में पराबैंगनी किरणों का प्रयोग किस रूप में किया जा सकता है? तो ये देखा जाए तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, रोगाणुनाश यानी रोगाणुनाशक हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। बोला गया कि यदि वी ए, वी डब्ल्यू और वी एस क्रमशः जल यानी वायु, जल तथा इस्पात में ध्वनि की गति है तो क्या होगा? तो देखा जाए तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि street lamps street street lamps किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो ये जो किया जाता है याद रखिएगा उत्तल दर्पण हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने में किया जाता है? तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रेरित धारा, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि एक किलोवाट घंटा का मान होता है, एक किलोवाट घंटा का मान होता है, आप याद रखिएगा आपका यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव सिक्स गुणे दस के पावर सिक्स जूल हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र कहलाता है, तो ये जो कहलाता है आपका इकोटोन हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित गैस युग्मों में से किसका मिश्रण खानों में अधिकतर होने वाले विस्फोटों का कारण होता है? तो 69 का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, मीथेन एवं वायु हो जाएगा, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन क्या है कि खाने का नमक किससे बनता है? तो खाने का जो नमक होता है ये आपका मजबूत अम्ल और कमजोर क्षार से बनता है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। प्रोटॉन सदृश होता है, प्रोटॉन सदृश होता है, तो ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक के, ऑप्शन आपका ए हो जाए, सॉरी ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू, बोला गया है कि ऊर्जा का वह मान जो एक ग्राम के समतुल्य होता है, तो एक ग्राम के समतुल्य होता है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस तत्व का आयनिक विभव सबसे कम है? आयनिक विभव जो है सबसे कम है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पदार्थ जो रस पुष्प यानी कैरोसिस सब्लिमेट कहलाता है तो आपका क्या है? तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, मर्क्यूरिक मर्क्यूरिक क्लोराइड हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कास्ट कोयला बनाने के लिए लकड़ी डैश जलाते हैं, लकड़ी कौन सा जलाते हैं? तो याद रखा जाए तो इसका हो जाएगा वायु की अनुपस्थिति में, ऑप्शन आपका 75 का सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्टूबर 2021 में दक्षिण कोरिया ने अपना पहला स्वदेश निर्मित किया है अंतरिक्ष रॉकेट का परीक्षण किया है। तो 76 का देखा जाए तो आपका नूरी रॉकेट हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11 फरवरी 2021 को संपन्न फीफा वर्ल्ड कप 2020 का खिताब किस क्लब ने जीता है? तो इसका देखा जाए तो 77 का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, यानी बायर्न म्यूनिख हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि 25 अप्रैल 2021 को संपन्न हुए पेशेवर फुटबॉल प्रतियोगिता E F L I F L को लिखा है, ई एफ एल कप दो हज़ार बीस इक्कीस का खिताब किस फुटबॉल क्लब ने जीता है? तो देखा जाए तो आपका 78 का हो जाएगा मैनचेस्टर सिटी हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। सत्ताईस मार्च दो हज़ार इक्कीस के, सत्ताईस मार्च दो हज़ार इक्कीस के मध्य किस देश की मेजबानी में आयोजित युद्धाभ्यास डेजर्ट फ्लैग सिक्स में भारतीय वायुसेना की पहली बार भाग लिया है? तो ये देखा जाए तो आपका डेजर्ट फ्लैग बोला गया है, तो 79 का हो जाएगा आपका संयुक्त अरब अमीरात हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 80, ये क्या बोलता है देखते हैं, इसको हम थोड़ा सा छोटा कर ले हम। हाँ, बोला गया कि 15 अक्टूबर 2021 को वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2021 जारी किया गया है, इसमें संबंधित निम्न कथनों पर विचार करके बताइएगा। तो सबसे पहले देखा जाए तो आपका यहाँ पे इस सूचकांक में 116 देशों को शामिल किया गया है, सही है। सूचकांक में भारत को 101वां स्थान मिला है, ये भी आपका सही है। भारत के पड़ोसी देशों में नेपाल, बांग्लादेश एवं पाकिस्तान इस सूचकांक में भारत से बेहतर स्थिति में है, तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि 16, एक सेकेंड, बोला गया कि सेला सुरंग किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 25 अक्टूबर 2021 को आईपीएल के 15वें सीजन में कौन से दो फ्रेंचाइजी टीम शामिल होंगी? तो अभी नया टीम जो है आपका आठ टीम खेल रही थी, लेकिन अब क्या है कि दस टीम खेलेंगी। तो ये एक, एक, एक आपका हो जाता है लखनऊ और दूसरा आपका हो जाता है अहमदाबाद, तो आप याद रखिएगा। और इस बार आईपीएल किसने जीता है? तो चेन्नई ने जीता है। पुस्तक lady doctors the untold story of India first वुमेन इन मेडिसिन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये जो लिखा गया है आपका कविता राव हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को किस फिल्म को चौरानवेवें ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ विदेशी फीचर फिल्म की श्रेणी में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के लिए चयनित किया गया है? तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कुंझल कुजकंग कुजंगल हो जाएगा, कुजंगल, यहाँ पर लिखा गया है कुजंगल, नाम ही थोड़ा सा अलग है, कुजंगल, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी पंद्रह अक्टूबर को ये मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जून दो हज़ार इक्कीस में किस देश के सिफान अहमद ने वार्षिक वार्षिक track and film event F E F E B के गेम्स दो हज़ार इक्कीस में महिलाओं वर्ष दो महिलाओं वर्ष दस हज़ार यानी महिलाओं वर्ष दस हज़ार मीटर रेस जीत कर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे नीदरलैंड हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में किस राज्य में राज्यों किस राज्य में गांवों और शहरों में लाल लकीर के भीतर बने घरों में रहने वाले लोगों को मालिकाना हक देने के लिए मेरा घर मेरे नाम योजना शुरू किया है? तो ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा ऑप्शन बी पंजाब। क्या हो जाएगा? पंजाब सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 88, ये बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपका गलत है, पुस्तक और लेखक दिया गया है। तो आपका ऑप्शन सी जो है गलत है, जो सही उसको हम देखेंगे। बोला गया the silent voice of millions Pranab Mukherjee, और let us dream जो है पोप फ्रांसिस हो जाएगा, और कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट एवं समाधान जो है कैलाश सत्यार्थी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस दो हज़ार इक्कीस कब मनाया गया है? तो ये कब मनाया जाता है? तो ये आपका पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। नौवें हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया आपका दुशांबे में, आप सभी लोग याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, बोला गया कि भारतीय रेलवे ने किस नाम से देश की सबसे लंबी ट्रेन को चला करके रिकॉर्ड बनाया है? तो ये आपका हो जाएगा वासुकी। क्या हो जाएगा? वासुकी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत की बात करें तो यहाँ पे सातवें स्थान पर है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में 500 करोड़ रुपए का हरित ऋण समझौता निम्नलिखित में से किसके मध्य हुआ है? तो ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा option A NTPC, REL और बैंक ऑफ इंडिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका मैथ का क्वेश्चन है, तो इसको आप अच्छे से बनाइएगा। इसका ऑप्शन आपका यहाँ पे ऊपर दिया गया है, तो चौरानवे का देखा जाए तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, और पंचानवे का देखा जाए तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर छियानवे का देखा जाए तो छियानवे का ऑप्शन आपका सी हो जाएगा।
आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर संतानवे, तो संतानवे का ऑप्शन आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। और बात करेंगे क्वेश्चन नंबर अंठानवे के बारे में, तो इसका ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, बोला गया है कि ब्लू चिप कंपनी क्या है। ब्लू चिप कंपनी क्या है, तो ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा ब्लू चिप कंपनी आर्थिक रूप से बहुत मजबूत होती है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय यानी राज्यपाल गवर्नर कौन थे, तो इसका आंसर याद रखिएगा आपका हो जाएगा सी डी देशमुख। ऑप्शन आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहाँ पे सौ क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दिया कीजिए, और हाँ अगर आप कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से सुझाव अपना दे सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।